हेलो दूस्तों नमस्कार केसे आप लोग उमीद करते हैं बहुत अच्छ होंगे चलिए आज हम बात करेंगे लिकोडर्मा क्या होती है जो हम लोग कहते हैं सरीर में उजला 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 वाइट वाइट पैचेज हो गई है कहें भी वह क्या होती है कैसे होती है कैसे हम बचें तो पहली बात हम लोग जानते हैं लिकोडर्मा है क्या उजला जो दाग हो जाती है पैचेज हो जाती हुआइट इस्पोर्ट यह है क्या आपको आपके सरीर में जब मेलानीन की कमी है मेलालीन क्या करती है आपके सरीर में कलर को मेंटेन करता है मेलानीन पिगमेंट की डिफिशियंसी मेलानीन पिगमेंट की जब कमी हो जाती है आपके सरीर में तो ये आपको कहीं कहीं पुड़े सरीर में कहीं भी हो सकता है स्काल्प में हो सकता है ज्यादा तर फेस वाले इलाकें पाया जाता है जहां soft mucus memory ने वहाँ पाये जाता है कहीं भी होता है इसमें कोई तरह की itching उचिंग नहीं होती है सिर्फ उसका धीरे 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 size बढ़ते जाता है कुछ condition में नुचनी itching होती है अब चलिए हम बात करते हैं होने का काड़न क्या है ल्यकोडर्मा होने का couch मतलब कारण क्या हो सकती है उजला दाख-दाख ने किडिया है वह ठीक से काम नहीं कर रही है आपकी लिवर फैटि लिवर हो गई हैं जो खाना ठीक से लेड हैं वो ठीक से पच नहीं राई आपके visions नहीं हुड़ी है या कहा सकते हैं आपके सरीर में जो पेट में जो gIT है उसमें sucking इन्टेकर्ण हो गई है वितरत वर्म्स हो गई है यह पाडा सैटिकल्स इन्टेक्टन होने से भी यह दिकत आती है जेनेरली देखा गया है यह कुछ कंडिशन में हैरीडिटरी मतलब आपके बाप दादा को पैपुरबज को था यह दिकत आप में आ गई है आपके अनुवांसिक हो गई है यह कुछ अब वो धीरे धीरे बढ़ते जाड़ है उजला दाग हो गया है और वो बढ़ते जाड़ा है उसमें कोई तरह इचिंग नहीं हो रही है लेकिन देखने बहुत बच्छुरत लगड़ी है मतलब डिस्कलेडेशन बढ़ते जाड़ ही है तो अब यह ज्यादा तर कहा मिलता है ग्रेई सेयर मतलब बाल भी उजला धीरे धीरे होने लगता है आपका जो रेटीना है जिससे आपको वस्तु को देख रहे हैं जो जेनरली क्या होता है यह डार कर होता है तो वह क्या होता है वह भी कलर चैंज होने लता है फेट करने लगता है आपका जो यह स्कीन हो गया है वो कहीं depigmented हो गया जो normal skin का होना चाहिए color वो देखने हम भद्धा लग रही है एकदम group type कर लग रही है बेकार लग रही है देखने हम एकदम odd feel कर रहे हैं ये कुछ condition देखने के मिलेगा आप आएंगे तो आप इसको पहले कुछ management से भी इसको recover कर सकते हैं management में क्या करना है आपको antioxidant vitamin c की मातर ज्यादा लेना एसपाइसी वाइली कम खाना है जो पपीता हो गई है पानी अधिक हो गई है नाडियल की पानी हो गई है यह जो लोकी है यह सब चीज का सेवन ज्यादा करने से juicy चीज फाइवरस चीज और सेलेड मतलब गिरिन किमेंटेड हो जाएगा कलड़ अब इसके बाद भी दीकत रह जाए एक दवाई आपके हमें पैफ में बहुत अच्छा काड़ गड़ है तो ऐसी कौन सी दवा है चलिए इसी तरह नए जानकारी देखने के लिए आप मेडिशनल को लाइक करें सब्सक्राइब कर लें और ब सुड़त लगड़े आपके चेड़े वह आपको सुड़त में बदल जाएगी इसके लिए एक वेलसन कंपणी ने बनाई है आपको ल्यूको वेल ड्रॉप ल्यूको वेल ड्रॉप अधिला ज्यादा पैचिज है तो पंद्रा पंद्रा बूंद तीन बार आधा कप पानी मे लीजिएगा और बच्चे के लिए आठठ भूंद तीन बार आधा कप पानी में और इसके बेटर रिजल्ट के लिए आप एक और दवाई एड कर सकते हैं इसी कमपनी की वेलसन कमपनी की है ल्यूको वेल ओयल मतलब इसी कमपनी के एक तेल आती है जो इसमें ये ड्रॉप क के साथ यूज करने से एक्स्टरनल जहां भी पैचेज है वहां दो टाइम आप लगाएंगे तो किसी भी तरह के पैचेज वाई डिस्कलेडेशन जो मेलानीन की कमी हो गई है उसको पुड़ा कर देगा और आपकी सरी में जो बदसूरत आ गई है उसको सूरत में बदल देगी इसी तरह नए जानकाड़ी देखने के लिए आप मेरे से बने रहें अधी आप नए हैंप मेरे चैनल को लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद